हेलो दोस्तों, welcome back to my YouTube channel Suraj Patel education में आप सभी दोस्तों का तहे दिल से स्वागत है। दोस्तों, mumbai university के आइडियल के जितने भी स्टूडेंट हैं, चाहे फ्रेशर हो या रिपीटर ATKT के स्टूडेंट हो, सभी लोगों को एक ही बात टेंशन में है कि एडमिशन कब से चालू है। ATKT वालों का भी कहना है कि सर फॉर्म का डेट खत्म हो गया, फिर से कोई अपडेट आया है क्या ATKT form fill up करने का। जो FYSY के रेगुलर के स्टूडेंट है, ठीक है, जो फर्स्ट टाइम एडमिशन लेने ले रहे हैं, ट्वेल्थ पास कर दिया और FY BCom में या FY BA में जाना चाहते हैं mumbai university के स्टूडेंट के लिए, उनके लिए भी अपडेट है। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना, वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करना और अगर इस चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। दोस्तों, जैसे कि आपको एक पहला सर्कुलर दिखा देता हूँ, ठीक है, जो ATKT स्टूडेंट का है, आपका डेट खत्म हो चुका था MA, MSc, MET, ठीक है, पार्ट वन पार्ट टू, इनके डेट को फाइनल राउंड है दोस्तों, ये फाइनल राउंड है और इसे एक्सटेंड कर दिया है फर्स्ट अक्टूबर से लेके फिफ्थ अक्टूबर तक। मतलब आज अगर आप ये फॉर्म फिलअप करोगे तो नहीं होगा, एक अक्टूबर से लेके पाँच अक्टूबर के बीच में ही फॉर्म फिलअप करना है। फीस स्ट्रक्चर जो है दोस्तों इधर आपके नज़रों के सामने है, मैं बार-बार इसको नहीं बताऊंगा, आप देख लीजिए कि क्या है क्या नहीं। वीडियो को पोस्ट करना और इसका फीस स्ट्रक्चर देख लेना कैसा है, क्योंकि यार काफ़ी इधर दिख रहा है आपको ऊपर की काफ़ी लोगों के मुझे अपडेट बताना है, इस वजह से मैं फीस स्ट्रक्चर नहीं बता रहा हूँ। Then दोस्तों सेकेंड बात करूँ तो F Y B A, F S Y B A, F Y B com, S Y B com student को लेके दोस्तों इनका भी फाइनल राउंड है, ठीक है दोस्तों, और इनके भी डेट को एक्सटेंड कर दिया गया है फर्स्ट अक्टूबर से लेके फिफ्थ अक्टूबर तक। आपका जो फीस स्ट्रक्चर है दोस्तों FYSY के स्टूडेंट है उनका इधर दिख रहा है, आप देख लीजिए सब्जेक्ट वाइज आपका क्या पेमेंट आपको करना है। Then दोस्तों उसके बाद, अच्छा मैं ये F Y S Y regular student के बारे में बताने वाला हूँ, तो आप थोड़ा वेट कर लीजिए। Then उसको बाद दोस्तों जो आता है M Com part one, M Com part two July session के जो स्टूडेंट है, जो KT के स्टूडेंट है, उनके भी डेट को एक्सटेंड कर दिया गया है फर्स्ट अक्टूबर से लेके fifth October with late fees के साथ दोस्तों, ठीक है। पार्ट वन पार्ट टू आपका भी फीस स्ट्रक्चर दोस्तों इधर आपको दिख रहा है, ठीक है दोस्तों। F M Com part one part two के भी स्टूडेंट का हो गया। Then उसके बाद TYBA के स्टूडेंट का भी डेट को एक्सटेंड कर दिया गया है फर्स्ट अक्टूबर से लेके फिफ्थ अक्टूबर। लेट फीस तो दोस्तों आपको लगेगा, क्योंकि लेट आप एडमिशन फॉर्म फिलअप कर रहे हो तो लेट फीस तो आप सभी में आपको पे करना ही पड़ेगा।
देन दोस्तों एमए और MA education part one part two इनके भी डेट को एक्सटेंड किया गया है फर्स्ट अक्टूबर से लेके फिफ्थ अक्टूबर तक। मतलब मैक्सिमम के डेट जो एक्सटेंड की गए हैं वो सेम, चाहे वो टी वाई बी कॉम हो तो उनका भी डेट फर्स्ट अक्टूबर से लेके फिफ्थ अक्टूबर तक का एक्सटेंड किया गया है। साथ ही साथ आप फीस स्ट्रक्चर भी सभी में देख सकते हो जो मैंने अभी तक आपको दिखाया है। मतलब चाहे मैं एफ वाई की बोलूँ, एस वाई की बोलूँ या टी वाई के स्टूडेंट को बोलूँ, सबका डेट एक्सटेंड कर दिया है। एम कॉम एम ए के स्टूडेंट की भी डेट को एक्सटेंड कर दिया है फर्स्ट अक्टूबर से लेके फिफ्थ अक्टूबर। ये तो बात थी ATKT स्टूडेंट को लेके। अब बात कर लेते हैं रेगुलर स्टूडेंट को लेके। दोस्तों जो रेगुलर स्टूडेंट है, ठीक है, टी वाई बी कॉम और टी वाई बी ए, इनका डेट जो है दोस्तों तीस सितंबर है, मतलब दो दिन ही बाकी है दोस्तों, आपको फॉर्म फिलअप करना है। एम ए और अपना एम कॉम के जो सेकेंड पार्ट के स्टूडेंट है उनका भी डेट को अपना तीस सितंबर तक का एक्सटेंड कर दिया गया है। बात कर लेते हैं जो फ्रेशर स्टूडेंट अभी एडमिशन लेना चाहते हैं, एफ वाई बी कॉम या एफ वाई बी ए के स्टूडेंट जो ट्वेल्थ पास कर दिए, दोस्तों इसके रिलेटेड अभी तक कोई भी नोटिस नहीं आया है, जैसे ही आएगा मेरे चैनल पे मिल जाएगा। इसके लिए कह रहा हूँ दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले और बाजू के बेल आइकन को दबाना ना भूले। मैं फिर से मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए बाय बाय दोस्तों, जय हिंद जय भारत दोस्तों।